आपसबिल्लाई में शुर्टान वाजीम बिस्विल्लाई मौलराईम डियर स्टुड़न असलाम वालेकुम तोड़े वी विल डिस्कास अवर नेक्स हेरिंग बिचिस माइटो कॉंडेरिया स्टुड़न हम अपने चप्र निबर फूर को डिस्कस कर रहे थें विचिस सेल्ज के अंदर यह क्या वर्क कर रहा होता है और इस तरीके से बन रहा होता है हम इसे डिसकस करेंगे माइटो कॉंडेरिया जो हमारे साइटो प्लाजम में मौजूद होती है बिल्कुल इस तरह जिस तरह न्यूपलेस मौजूद होता है साइटोस्केलेटन मौजूद होते हैं ग हरे किंसे हमारे सल के अंदर सर्फ एक माइटो कॉन्डी ली कि और उसे हम मैईटो कॉन्रियो या कहते हैंeeee प्रोग्रोट कि पुछा नित्य कि चति होगें कि म्योंड कश्याइब कर दो किसी तुछ गोगी तो इस बिच्वार्ट चेल वो सो सुना नहीं कि चतरइब करेंग जो तो में दिएन तक में डिएन था कि उसमें जो में डिएन युकले सका रहादा कियोंके उसमें प्र 아니야 मैंब्रेन बांडडे गी सूरत में लेकिन यो यह क्रियोटिक के लावा प्रacht psychiatriotik में मौचु नहीं होता .味ी ऑ्र डूंक्स कोंड़ेड से इंका वांडी की मम्रानिन मेंपरियर को उता हम चता है उच्छ जी उचांते है व हम कॉच्छ दरी जो kapषिया है मेंपरन Iss फॉसफोलिइड डाली आप अन। कि तरह work कर रहुता है और ATP को generate कर रहुता है the inner membrane contains many fluids, अब यह inner membrane जो है इस पें बहुत सरे fluids मौजूद होते हैं जिसे हम घैस्टीन कहते है which contains specialized membrane protein जो अपने पास क्या contain करते है specialized membrane protein को contain करते है that enables the mitochondria to synthesize ATP, अब यह protein को क्यों contain है इसले ताकि ये mitochondria को enable कर सके कि वो synthesize करे ATP को ATP यानि कि energy जो है वो मौजूद होती है और ये membrane protein Wirids ये energy को बनाने के लिए वो मौजूद होते है और ये energy स्टोर होती है ATP की form में यानि कि ये ATP क्या है ये energy है energy ATP की form में मौजूद है वो भी mitochondria मेंब्रायाके अंदर इन्साइड इनर मेंब्रेन के अंदर ,å center of आटार मारता संवरे मिल्व महन कोवा है तर रहं इस तरीके के मेप स्क्राइ gola को are you आटार अहार होता है और इसके अंदर अंदर यहां में प्रिक्ता कि अं Alfie आल armored यहिस में दिखाई गई इक एंदर इस त्रीके के ऑर्गनल बाठ्री worked मौझूद है अगर हम इस तरीके से हमारा पूरा आउटर लिया रहे है और अंदर जो है वो हमारे पास क्या मौझूद है अंदर मौझूद है हमारे पास जैली लाइक मैट्रिक्स मौझूद है यह हमारे पास जैली लाइक मैट्रिक्स मौझूद है यह हमारे पास जैली लाइ स्पेस यह इंटर मेंब्रेन स्पेस कहलाता है हमारे आउटर मेंब्रेन को और इनर मेंब्रेन के दर्मियान जो स्पेस है वह इंटर मेंब्रेन स्पेस कहलाता है जो क्या कर रहा होते है ठीके बिल्कुल इसी तरीके से जैसे सल मेंब्रेन के दर्मियान जो है वह इंटर सलुलर मेंबरेन इंटर म्मेंब्रेन त्युआ सपां में ग्रिख पांगा में Erыми वालेटी ने कंडिक घेक अंदर मैंडे discrete उनि वहां की उनित्य ईर्च ओन्र्टी में yarn एक फ्लूड मौजूद होता है फ्लूड हमारे पास क्रिस्टाइन केलाता है यहां पे जो फ्लूड हमें दिया गया है यानि कि यह क्या कर रहा होता है यह इस तरीके से जो यह होल बना रहा है यानि कि जो आपस में मैट्रिक्स को जो जी सप्रेट करी वो क्रिस्टाइन केलात और यह सारे मदद क्या करें हैं मदद कर रहे हैं ATP को बनाने के लिए यहां पर oxygen इस्तमाल हो रहा है क्योंकि यह पर क्या जन्रेड रोड़ी इनरजी जन्रेड हो रही है इसले इन सारी चीजों के वह जरुवत पढ़ती हैं और यह सारी चीज़े का मौझुद होती है हमारे माइटो कॉंड़ यह इसके सारी जो हो चीजे मौझू दोती हैं इंटर में इसमें सपैस है मैट्रिक्स क्रिस्टाइन है और पूरी एटीप ज is a site of aerobic respiration Okay? Aerobic respiration सबसे बहले The first is the respiration process The respiration we're taking breath This is the respiration process It's the respinary system What happens in this process It happens in the process For example, we have glucose If we have glucose This is glucose Convert in the energy Glucose strength Convert in energy So, this process This is the respiration ग्लुकोस जब अनरजी में तो यह रास्पारिशन है एक जब पहले डिजेशन प्रोसेस होता है जब पहले हमारा जो फूड का इंटेक होने के बाद ब्रेकड़ाउन होना है वह हमारे पास डिजेशन प्रोसेस है तिक है मेटबॉलिसम है एक अगर कोई लार्ज अमांट में क ब्रेकड़ाउन प्रोसेस अब यह जो ग्लुकोस करेंड़ों का ऑक्सिजेन में यह कहलाएगा रैस्पारिशन ठीक है अभिस रैस्पारिशन प्रोसेस को करने के लिए अगर ऑक्सिजन स्टमाल हुई है आगर घ्र अग्र शगर ऑप्सिजेन की प्रेसेंस में और यानी कि इसे लिए oxygen जो है बहुत जादे नीड़ी है हम सबके लिए oxygen रिक्वाइड होता है ताकि यह प्रोसेस कहां पर हो यह अर्बिक प्रेस्पाइरिशन का प्रोसेस जो है यह माइटो कॉंडरिया कंदर हो और उसे हमें हायर कंसे एक पर आफ हरे तो आयर बिशा में सबके साइड हो रहा है तो व्ोल्क प्रोसे सबस्सक्तार में प्रोसेड करने शम elesवार्ण को इसपरव्म का ऊए-म्लिए तो फिर हमने उसे अपने बाकी काम के लिए अपने एक्री आंस्पोर्ट के लिए उन्हें एक्र अक्रेय बहुत जादा इंपॉडन होती है जादा एलाइफ के लिए बहुत जादा नीडी होती है therefore is the mitochondria is also called the powerhouse of cell मिटो कॉंडरिया क्या कहला है powerhouse of cell कहला है यानिके यहाँ बहुत सारी पावर है energy है ATP की फोर्म में इसले क्या कहला था powerhouse of cell अब यह जो है हमारे पास mitochondria में भी के आपको यह क्लियरली जो है वो डिफाइन होगी होगा explain होगा समझ आ गया होगा आपका concept क्लियर होगा होगा अब यह एक्जाम्स में किस तरह आता है यह आपके short question में एक question बनता है कि why mitochondria is called the powerhouse of cell यह आपके exam में जो review question है उसमें भी मौजूद होगा और यह आपके exams में भी पूछा जा सकता है कि mitochondria को हम powerhouse of cell क्यों कहते हैं तो उसके बाद आपने थोड़ा से reason define करना है और उसमें आपने अपने अरोबिक को भी include करना है इस वर्ड को उसके एलावा यह हमारे mcqs की point of view के लिए भी important है and the other hand हमारे definition में भी अपने करने कहा जाए तो वह भी mitochondria की डाइग्राम की labeling भी आपने अच्छे से देखनी है क्योंकि यह भी अपके exams में पुछा जा सकता है so I hope this lecture video is helpful for you if the video is helpful for you like the video and don't forget to subscribe my youtube channel for more biology and other subject lecture thank you so much for watching best of luck take care